Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ fireboltt Phoenix smartwatch का। तो ये वॉच मेरे पास बहुत टाइम पहले आ गई थी, मैं इसे पाँच से छः दिन तक यूज़ कर रहा था ताकि आपको इन डेप्थ रिव्यू बता पाऊँ। तो ये जो वॉच है ये आपको बजट के अंदर कॉलिंग फीचर प्रोवाइड कर देती है, उसी के साथ यहाँ पे बहुत कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे आपको इतने सारे ऑप्शंस देखने को मिल ही रहे हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर रिव्यू अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर से करना। तो सबसे पहले चलिए बॉक्स को ओपन करके बॉक्स कंटेंट्स चेक करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले ये वॉच देखने को मिल जाएगी, तो इसे निकाल लेते हैं, इसे हम बाद में चेक करेंगे। उसी के साथ अगर बात की जाए कुछ और कंटेंट्स की, तो यहाँ पे इसकी चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैग्नेटिक टू पिन चार्जर देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी यूज़र मैनुअल। तो यहाँ पे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, तो इसको पढ़ के भी आप समझ सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे कुछ कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे जो कि fireboltt के सारे ही प्रोडक्ट्स के साथ देखने को मिल जाते हैं। ओके, सो अब अगर बात करें फर्स्ट इंप्रेशन ऑफ बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आपको साइड्स में मेटल बिल्ड देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ पीछे की साइड में पॉलीकार्बोनेट बैक है और यहाँ पे इतने कम प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको बिल्कुल वर्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे बैक साइड में कुछ सेंसर्स दिए गए हैं जिनको हम वीडियो में आगे टेस्ट करेंगे। उसी के साथ यहाँ पे स्पीकर और माइक्रोफोन वैसे तो नज़र नहीं आते, fireboltt वालों ने छुपा रखे हैं, पर ये जो है ये कॉलिंग वॉच होने वाली है। उसी के साथ यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में एक बटन देखने को मिल जाएगा जो ओवरऑल इस वॉच को प्रीमियम लुक दे देगा। उसी के साथ 22 mm के स्ट्रैप्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और रिमूवेबल स्ट्रैप्स का भी फीचर है, यानी कि इनको रिमूव करके कोई भी स्ट्रैप्स लगा सकते हो। और अगर बात करें इन हैंड फील की, तो वो भी बहुत बढ़िया है। यहाँ पे 1.3 इंचेस का थोड़ा छोटा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, तो जिन लोगों की थिन रिस्ट हो या एवरेज रिस्ट हो उसके लिए तो बेस्ट है, तो वो लोग इसे आराम से ले सकते हैं। और वेट भी इसका बहुत ज़्यादा कम है, तो बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल फील नहीं होगी। ओवरऑल स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी अच्छी है, तो इन हैंड फील इसका बहुत सही रहता है। तो चलिए अब वॉच को ऑन करके एप्लीकेशन से कनेक्ट कर देते हैं। तो इसके अंदर दा फिट एप्लीकेशन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्टिविटी कितनी अच्छी है। वॉच को ऑन करते ही अपने आप ये जो एप्लीकेशन है वॉच से कनेक्ट हो जाती है। और मैंने इसे बहुत टाइम तक यूज़ किया और मैं ये कह सकता हूँ कि कनेक्टिविटी को लेके कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। अगर बात की जाए डिस्प्ले की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 1.3 इंचेस का टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और 240 बाई 240 पिक्सल्स का रिजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर डिस्प्ले को लेके इस ब्रांड ने बिल्कुल भी कॉस्ट कटिंग नहीं की है और इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से बहुत अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। उसी के साथ अगर बात की जाए ब्राइटनेस की तो ब्राइटनेस भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करोगे तो भी इसका डिस्प्ले विजिबल हो जाएगा। और बेजल की बात की जाए तो यहाँ पे आपको बिल्कुल कम कम बेजल देखने को मिल जाएँगे, जो कि इतने ज़्यादा फील नहीं होंगे। बाकी सेकंड हैंड्स की मूवमेंट आप देख सकते हो कितनी स्मूथ है। तो ये चीज़ बताती है कि डिस्प्ले की क्वालिटी कितनी ज़्यादा अच्छी है। इस स्मार्ट वॉच के अंदर IP68 की रेटिंग देखने को मिल जाएगी, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पर क्योंकि कॉलिंग वॉच है तो ज़्यादा डीप वाटर में ले जाने के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। वॉच फेसेस की बात करें तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट नाइन वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे एप्लीकेशन से भी कोई भी वॉच फेस लगा सकते हो। उसी के साथ अगर चाहो तो कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो। यहाँ पे वॉच फेस टू में एडिट पे क्लिक करके कस्टम वॉच फेस लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ये कस्टम वॉच फेस लगाया है और क्वालिटी वगैरह अच्छी खासी आ जाती है तो कस्टम वॉच फेस को भी लेके एज if कोई इश्यू नहीं होगा। उसी के साथ अगर बात करें फिटनेस फीचर्स की तो यहाँ पे डेडिकेटेड हार्ट रेट सेंसर और SpO2 sensor देखने को मिल जाएगा। और हार्ट रेट सेंसर को मैंने बहुत बार टेस्ट करने की कोशिश की है, एयर के अंदर कोशिश की है, पर एयर के अंदर ये स्मार्ट वॉच रीडिंग शो नहीं करती है। तो सेंसर्स इसके 100% वर्किंग होने वाले हैं और ऑक्सीमीटर से इसकी रीडिंग्स 100% मैच करती है। तो हार्ट रेट सेंसर की रीडिंग्स बहुत एक्यूरेट देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ यहाँ पे SpO2 sensor भी देखने को मिल जाएगा और इसकी रीडिंग्स भी ऑक्सीमीटर से मैच करती है। उसी के साथ यहाँ पे आपको ट्रेनिंग के अंदर 100 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएँगे। तो यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड को लेके कोई भी कमी नहीं है इस स्मार्ट वॉच के अंदर और यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी स्पोर्ट आराम से इसके अंदर एक्सेस कर सकते हो। तो स्पोर्ट्स मोड को लेके कोई कमी नहीं है और उसी के साथ देखने को मिल जाएगा स्लीप मॉनिटर। तो स्लीप मॉनिटर को भी मैंने बहुत बार टेस्ट किया है और इसके अंदर भी 90 टू 95 परसेंट तक एक्यूरेसी आ जाती है और इसके अंदर बिल्कुल सही से शो हो जाता है कि लाइट स्लीप कब थी, डीप स्लीप कब थी और ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको प्रॉपर ग्राफ्स में शो हो जाएगा। तो स्लीप मॉनिटर भी इस स्मार्ट वॉच का 100 परसेंट वर्किंग होने वाला है। क्योंकि ये एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच होने वाली है तो यहाँ पे आपको कॉलिंग के रिलेटेड भी बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएँगे, जैसे कि रिसेंट कॉल्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर कोई भी एट फेवरेट कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हो और यहाँ पे डायल पैड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप किसी को भी कॉल्स वगैरह कर सकते हो। तो यहाँ पे स्पीकर क्वालिटी को टेस्ट करने के लिए एक कॉल करके बताता हूँ।
हेलो।
हाँ मम्मी,
हेलो हाँ बेटा।
हाँ आवाज़ आ रही है क्लियर?
हाँ आ रही है ना।
सही आ रही है?
सही। अगर बात करें स्पीकर क्वालिटी, माइक्रोफोन क्वालिटी दोनों ही बहुत ज़्यादा बेटर है और इससे आप आराम से बात कर सकते हो, इंडोर और आउटडोर दोनों में ही कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसी के साथ क्योंकि स्पीकर अवेलेबल है तो इसके अंदर म्यूज़िक भी सुन सकते हो। तो चलिए कुछ म्यूज़िक सुनते हैं और स्पीकर बताता हूँ किस जगह है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो जनरली सारी वॉचेस के अंदर यहाँ पे स्पीकर दे देते हैं या फिर थोड़ा पीछे की साइड में इस तरफ कहीं दे देते हैं, पर ये सबसे यूनिक स्मार्ट वॉच लगती है क्योंकि इसके अंदर इस साइड में स्पीकर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे स्पीकर को अच्छा खासा छुपाया हुआ है और अगर बात करें स्पीकर क्वालिटी की तो बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आप आराम से सॉन्ग्स वगैरह सुन के एंजॉय कर सकते हो। उसी के साथ यहीं से प्ले पॉज भी कर सकते हो, उसी के साथ नेक्स्ट और प्रीवियस सॉन्ग भी प्ले कर सकते हो। अगर बात की जाए बैटरी बैकअप की तो कॉलिंग फीचर को यूज़ करके दो से तीन दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है और कॉलिंग फीचर को यूज़ ना करो तो चार से पाँच दिन का भी देखने को मिल सकता है, जो कि डिसेंट है एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच के हिसाब से। उसी के साथ यहाँ पे अगर बात करें कुछ और फीचर्स की तो वो सारे ऑप्शंस को भी चेक कर लेता है। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टेप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको पूरा डेटा शो हो जाएगा, मतलब लास्ट सेवन डेज में आपने कितने स्टेप चले, कितना क्या कैलोरीज बर्न की, कितना डिस्टेंस चले, ये सारा इन्फॉर्मेशन शो हो जाएगा। उसी के साथ sleep monitor, phone, AI voice का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो एआई वॉइस को यूज़ करके अगर आपके पास आईफोन है तो सीरी एक्टिवेट हो जाएगी और अगर एंड्रॉयड है तो आपका जो गूगल असिस्टेंट है वो एक्टिवेट हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि गूगल असिस्टेंट एक्टिवेट हो गया है। तो इस तरीके से इस ऑप्शन को भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे हार्ट रेट सेंसर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ट्रेनिंग है, उसके बाद एस पी ओ टू सेंसर है, वेदर का ऑप्शन है और यहाँ पे लास्ट सेवन डेज का वेदर शो हो जाएगा और एनिमेशंस वगैरह बहुत अच्छे शो होते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है ये ऑप्शन भी। उसी के साथ यहाँ पे रिमोट कैप्चर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे रिमोट कैप्चर को भी ट्राई कर लेते हैं कि किस टाइप से वर्क करता है। तो यहाँ पे दाफिट एप्लीकेशन के अंदर जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करके वॉच के अंदर टाइमर स्टार्ट हो जाएगा और इस तरीके से आप पिक्चर्स भी क्लिक कर सकते हो। बहुत खतरनाक आवाज़ थी। तो उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा म्यूजिक प्लेयर ब्रीथ का। तो यहाँ पे इसे स्टार्ट करता है। तो यहाँ पे इस वॉच के अंदर वाइब्रेशन होता है और कंटिन्यूसली इनहेल एक्सहेल के लिए गाइड करेगी। उसी के साथ गेम्स भी देखने को मिल जाते हैं इतने कम प्राइस सेगमेंट के अंदर, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे यंग बर्ड और 2048 देखने को मिल जाता है। मेरा इसके अंदर हाईएस्ट स्कोर है 10। बाकी आप बताओ आपका क्या हाईएस्ट स्कोर है। यहाँ पे देखते हैं कि मैं कितना स्कोर बना पाता हूँ। और लास्ट में यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेटिंग्स का। तो सेटिंग्स में जाके बेसिक से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि स्टॉप वॉच, अलार्म। तो यहाँ पे आप कोई भी थ्री अलार्म सेट कर सकते हो और उसी टाइप से बेसिक से ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे थिएटर मोड वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो ये सब आपको पता ही होगा कि क्या ऑप्शंस होते हैं। तो अब अगर बात करें वॉच यूआई की, तो यहाँ पे आपको यूज़र फ्रेंडली सा यूआई देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर दो मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाती है। ये वाली है लिस्ट स्टाइल, तो एक बार आपको इसकी जो एक और मेन्यू स्टाइल है वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे ग्रिड स्टाइल भी देखने को मिल जाएगी और इसके अंदर भी एप्लीकेशन बहुत अच्छे लगता है और कूल सा लुक आता है। और सबसे अच्छी बात यह लगती है कि जैसे कि ये वाला एप्लीकेशन ओपन करना है तो इसके ऊपर क्लिक करना होगा, ये इस टाइप से नीचे आ जाएगा और फिर इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती है, तो यहाँ पे आप इस टाइप से इसे यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ ऊपर की तरफ स्वाइप करके नोटिफिकेशंस देखने को मिल जाएंगे। रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना, सिर्फ नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हो। उसी के साथ राइट की तरफ स्वाइप करके कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे, तो ये भी आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे, तो इससे अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। तो ये बेसिक सा यूआई देखने को मिल जाता है। उसी के साथ लॉन्ग प्रेस करके वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो और इस बटन को प्रेस करके ऑन ऑफ कर सकते हो। तो ये बेसिक सा यूआई देखने को मिल जाता है। तो अब लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन देने से पहले इसका प्राइस बताना चाहूँगा जो कि होने वाला है सिर्फ एटीन हंड्रेड रुपीज़। तो एटीन हंड्रेड रुपीज़ में और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो? अच्छा डिस्प्ले, अच्छी build quality, calling feature, custom watch face, अच्छी strap quality, accurate fitness features, hundred sports mode, I P sixty eight water resistant. तो मतलब क्या नहीं है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। इनबिल्ट गेम्स भी है, वो तो मैंने मिस ही कर दिया। तो इतने फीचर्स एटीन हंड्रेड में मिलना मेरे हिसाब से नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो फीचर्स लोडेड स्मार्ट वॉच होने वाली है, वो भी बजट के अंदर। जल्दी से जल्दी ऑर्डर कर देना क्योंकि इसकी प्राइस अभी बढ़ सकती है। अभी प्राइम डे में एटीन हंड्रेड की मिल रही है, बाद में twenty five hundred, twenty six hundred हो जाए तो मुझे मत बोलना। अभी के अभी जाओ अमेजोन पे और पसंद आ रही हो तो ऑर्डर कर दो। Buying link देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। उम्मीद है आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।